दोस्तों, जीवन में कभी-कभी कुछ इतना अचानक से घटित होता है कि हम यकीन ही नहीं कर पाते हैं कि ये सत्य है, और जब बाद में सोचते हैं तब पता चलता है कि हमें कितना कुछ अच्छा मिल गया। और ऐसा ही कुछ मेरे साथ घटा दोस्तों, जब मैं उत्तरकाशी से जा रही थी गंगोत्री की तरफ। गंगोत्री की तरफ जाते हुए रास्ते में कुछ एक ऐसा स्थान मिला, कुछ ऐसी दिव्य जगह मिली जहाँ के बारे में हम आपको बताएंगे। लेकिन पहले आप ये देखिए, यहाँ पे रास्ते में कितनी सुंदर सुंदर भेड़ें और कितनी सारी दूर दूर तक हैं। देखिए, पूरा जाल सा फैलाया हुआ है भेड़ों ने पहाड़ों के बीच में। दोस्तों, उत्तरकाशी से आगे बढ़ते समय, गंगोत्री की तरफ जाते समय रास्ते में ही हमें कुछ अलग सा एक स्थान दिखाई दिया, जहां मुझे दूर से ही एक गणेश जी की मूर्ति दिखाई दे रही थी। तो मैंने अपनी गाड़ी को वहीं साइड में रुकवाकर और सिर्फ अपना फ़ोन हाथ में लेकर उतर कर नीचे आई, रोड क्रॉस करके, बिल्कुल main road, one sided road थी, तो उस रोड को क्रॉस करके मैं उधर एक सिर्फ फ़ोटो खींचने के लिए उतरी थी। और बाकी जो लोग भी मेरे साथ गाड़ी में थे उन सबको मैंने गाड़ी में ही छोड़ा और मैंने कहा बस 2 मिनट में सामने गणेश जी की फ़ोटो खींच कर आती हूँ। और दोस्तों, जब मैं रोड क्रॉस करके उस जगह पर पहुँची तो गणेश जी से पहले ही साइड में मुझे दिखाई दी काली माता और उनके पैरों के नीचे थे शिव जी। उनकी मूर्ति इतनी सुंदर थी कि मेरे पैर अपने आप ही पहले उधर की ओर बढ़ गए और मैंने पहले उनको देखना चाहा। और इतनी सुंदर मूर्ति थी, इतनी सुंदर यहाँ की जगह लग रही थी, साथ में हनुमान जी की भी मूर्ति थी। तो मैंने अपने फ़ोन से ही इनका वीडियो बनाना शुरू किया क्योंकि मुझे बहुत ही अच्छी लग रही थी। इनका वीडियो बनाने के बाद मैंने सोचा कि अब गणेश जी की वीडियो बनाते हैं। तो जब उस तरफ आगे बढ़ी तो देखा कि गणेश जी की आधी मूर्ति ऊपर की तरफ है और आधी मूर्ति है वो नीचे की तरफ है और नीचे की तरफ सीढ़ियाँ जा रही थीं। तो मेरे मन में ख्याल आया कि चलो इन सीढ़ियों से उतर कर जाती हूँ, फिर नीचे जाकर मूर्तियों को बनाऊँगी, मतलब वीडियो बनाऊँगी। और जैसे जैसे मैं नीचे उतरती गई तो मुझे वहाँ से दिखाई देने लगे एक शिवलिंग। तो मुझे समझ आ गया कि नीचे कुछ एक मंदिर सा भी है। तो उस मंदिर की तरफ मुड़ने पर हमें दिखाई दिए सामने बहुत सुंदर से शिव जी। और पहले यहाँ पे देखिए नीचे चूहा बना हुआ है शिव जी, गणेश जी का, और चूहे के साथ में दो मूर्तियाँ साइड में बनी हुई हैं और इस चूहे के जस्ट ऊपर बने हमारे गणेश जी की दिव्य मूर्ति ऊपर तक, तो नीचे से लेके ऊपर तक, यानी कि रोड से निकलोगे तो आधी से ज़्यादा मूर्ति आपको ऊपर दिखाई देगी। और साथ में माता रानी दोनों साइड में बनी हुई हैं। और अब हम आपको दिखाते हैं यहाँ का जो शिव मंदिर है, क्योंकि यहाँ पे सामने मुझे लिखा हुआ भी दिख रहा है, देखिए श्री सोमनाथ मंदिर। तो ये मंदिर का नाम पढ़ के भी और यहाँ पे दिखाई भी दे गए थे शिवलिंग हमें। तो अब चलिए हम आपको कराते हैं इस मंदिर के दर्शन।
तो महादेव जी आपरी आप बीती सुनावे। महादेव जी कहे कि एक दिन कैलाश पर्वत में पार्वती जी खूब सुंदर श्रृंगार कर टीका ने टमका लगा तैयार हो रही थी। मैं कहो पार्वती जी सिद्ध जाओ, सिद्ध जाओ मतलब।
और मंदिर से बाहर निकलते ही दोस्तों मंदिर के बिल्कुल बगल में एक और छोटा सा चैनल दिख रहा था, उसके अंदर भी एक मंदिर था। तो चलिए इस मंदिर के अंदर भी देखते हैं यहाँ पर क्या है। और यहाँ पर मुझे दिखाई दे रही हैं माता रानी, तो आपको पहले माता रानी के भी दर्शन करा देते हैं। दोस्तों इन दोनों मंदिरों को देखकर मैं वापस लौटने ही वाली थी, सीढ़ियों पे चढ़ने ही वाली थी, तभी मुझे दिखाई दिया सामने की तरफ कुछ एक और जगह मुझे दिखाई दी। तो मेरा मन अपने आप ही ऐसे होने लगा कि चलो देखते हैं वहाँ पे क्या है। तो मैंने थोड़ा सा आगे बढ़ के देखा तो वहाँ पे एक और चैनल था जहाँ से एक रास्ता मुझे दिखाई दिया उतरने का। तो मैं वहाँ की तरफ बढ़ चली और अनायास ही मेरे कदम उस सीढ़ियों की तरफ चले गए जो इस चैनल के अंदर से जा रही थी। और जब मैं इन सीढ़ियों से उतर कर थोड़ा सा आगे, बस मैं देखना चाहती थी कि इधर आगे क्या है, तो मैं सीढ़ियों से उतर कर थोड़ा सा आगे ही पहुंची तो मैंने देखा लेफ़्ट साइड में एक दरवाज़ा था जिसमें बीच का छोटा सा एक गेट खुला था और बाकी बंद था। और ऊपर देखिए दोनों तरफ शेर और बीच में शिव जी, कितना सुंदर गेट लग रहा था। इसको देख के ऐसे ही लग रहा था कि कुछ खास है यहाँ पे, तो देखना चाहिए। तो ऐसा सोच के मैं इसमें उतरने की सोचने लगी और तभी मुझे उसके गेट पे ड्रैगन बने हुए दिखाई दिए। ये देखिए, मतलब अजीब सा लग रहा है जैसे तिलिस्मी सा कुछ हो। और संतों की फ़ोटो भी लगी हुई थी यहाँ पे। तो इस गेट के अंदर जाने का मैंने सोचा, यहाँ पे दिख कोई भी नहीं रहा था जिससे मैं पूछती कि यहाँ पे कौन है क्या है, कोई भी नहीं दिखाई दे रहा था। फिर मैंने सोचा चलो थोड़ा सा अंदर जाके देखते कि यहाँ पर क्या है। ये सोचकर मैं थोड़ा सा गेट के अंदर घुसी हूँ और घुसते ही मैंने जो इतनी विशाल विशाल मूर्तियाँ देखी कि मैं तो देख के बहुत चक्की ही रह गई। पूरी ऊपर छत तक मूर्तियाँ थी, इतनी बड़ी बड़ी मूर्तियाँ थी। और फिर गणेश जी की पहली मूर्ति थी और उसके बाद जितनी भी मूर्ति थी वो विष्णु जी के सारे अवतार थे। आप देखिए कितनी सुंदर सुंदर मूर्तियाँ हैं। इतनी सुंदर विशाल मूर्तियों को देखकर और यहाँ की जो भी यहाँ पे संतों की फ़ोटो लगी हुई थी और यहाँ पे जो कुछ भी था वो सब कुछ इतना अच्छा था, इतना ऊर्जा से भरा हुआ था, ऐसा लग रहा था किसी जादुई जगह में आ गए हों। बिल्कुल अलग सी अनुभूति थी यहाँ पे आके। अभी इन सब मूर्तियों को देख के थोड़ा सा आगे बढ़ने का मन हुआ, मैंने सोचा चलो थोड़ा सा और आगे बढ़ के देखते हैं कि क्या है। थोड़ा सा आगे बढ़ी हूँ तो वहाँ पे मैं देखती हूँ वहाँ पे संतों की फ़ोटो लगी हुई है काफ़ी सारे। हालांकि मैं थोड़ा सा शक्ल से पहचान रही थी लेकिन मुझे ध्यान नहीं आ रहा था कि ये कौन से संत हैं, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था कि मैंने इनको कहीं पे देखा है। बाद में मैंने इनका नाम पढ़ा, नीचे लिखा हुआ था पायलट बाबा। फिर मैं थोड़ा सा और नीचे उतर के देखा तो मैंने देखा राइट साइड में एक रास्ता जा रहा था, तो उधर चल के देखूं कि क्या है। तो मैं अपने आप ही उधर की तरफ बढ़ने लगी। ऐसा लग रहा था जैसे यहाँ की एक ऐसी ऊर्जा है जो आपको खींचती है अपनी तरफ। और देखिए बीच में शिव जी की मूर्ति कितनी सुंदर लग रही है, बहुत ही अच्छा।
थोड़ा सा आगे बढ़ने पे दोस्तों फिर सीढ़ियाँ दिखाई दी और जो सीढ़ियाँ थी उसके दोनों तरफ बने हुए थे ये दो गार्ड बैठे हुए थे, शेर, उनके बीच में से जा रही थी सीढ़ियाँ। तो इन सीढ़ियों से फिर उतरते हुए मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ी, लेकिन थोड़ा सा टेंशन भी हो रहा था दोस्तों, क्योंकि मुझे कोई दिख नहीं रहा था जिससे मैं कुछ भी पूछूं बताऊं। अपने आप बस बढ़े चली जा रही थी और इतनी बड़ी जगह में, इतनी विशाल जगह में बना हुआ था कि समझ नहीं आ रहा था किधर से देखना शुरू करूँ। ये देखिए लेफ्ट साइड में सब बना हुआ है, ये लेफ्ट साइड में शिव जी है, बहुत ही अच्छी प्रतिमा बनी हुई है, ये देखिए। तो फिलहाल मैं आपको लेकर चलती हूँ उसके राइट साइड की तरफ। यहाँ पे देखिए क्या है दोस्तों। राइट साइड में अंदर मुड़ते ही मुझे दिखाई दे रहे हैं सप्तऋषि। इतनी बढ़िया मूर्तियां हैं, इतनी सुंदर मूर्तियां, दूर से ही ऐसे लग रहा है कि जैसे मूर्तियां बोल पड़ेंगी। ये किनारे पे तो दो मूर्तियां ये अलग बनी हुई हैं एक मंदिर के अंदर दोनों साइड में, लेकिन सामने ये सप्तऋषि जहाँ से शुरू होते हैं वहाँ से आप देखेंगे तो आप कहेंगे कि वाकई में बिल्कुल ऐसे लग रहा है कि बोलती हुई मूर्तियां हैं। सारे ऋषि जैसे लाइन से ऐसी यूं हैं कि बस अभी आपसे बात करना शुरू कर देंगे, इतनी साक्षात मूर्तियां हैं, आप देखिए।
जहाँ पे सप्तऋषियों की मूर्तियाँ ख़त्म हो रही वहीं से आगे फिर और सीढ़ियाँ जा रही हैं और इन सीढ़ियों के दोनों साइड में भी दो मूर्तियाँ लगी हुई हैं। देखिए इन सीढ़ियों से नीचे उतरने का फिर मेरे मन में आया कि फिर आगे बढ़ के देखें कि आखिर और आखिर क्या है, क्योंकि इस तरीके का समूह, इतनी बड़ी बड़ी विशाल मूर्तियाँ, इतनी ऊर्जा से भरी हुई मूर्तियाँ एक साथ एक जगह मैंने पहली बार ही देखी थी। और बस ऐसे ही अनायास ही मैं बढ़ती जा रही थी और बढ़ती जा रही थी। जब थोड़ा सा और आगे बढ़ के देखा तो एक ये पूरी गैलरी क्रॉस करने के बाद फिर और सीढ़ियाँ आती हैं और एक जो दरवाज़ा सा बना हुआ है उसके ऊपर लगे हुए हैं त्रिदेव, ब्रह्मा विष्णु महेश, तीनों देव बने हुए हैं गेट के बिल्कुल ऊपर। और गेट के दोनों साइड में देखिए दोस्तों किस तरीके का बना हुआ, बड़ा ही हर गेट के किनारों पे जो बना हुआ होता है बड़ा रहस्यमयी सा लगता है। ये देखिए नाग है, कोई घोड़े पे घुड़सवार है, घोड़ा है, उसके नीचे मत्स्य कन्या बनी हुई है, आधी मछली आधी महिला के रूप में मत्स्य कन्या, और उनके जस्ट पीछे हाथी हैं जो खड़े हुए हैं दोनों पैरों पे। मतलब ऊपर त्रिदेव हैं, नीचे हाथी खड़े हुए हैं, घोड़े के ऊपर सवार है, उसके ऊपर नाग देवता है, मत्स्य कन्या है, सब दरवाजे के चारों तरफ नजर आ रहे हैं। फिर ये दरवाजा शुरू हो रहा, मतलब बड़ा तिलिस्मी सा अजीब सा था, मतलब ऐसा कुछ था यहाँ पे कि आपको बरबस ही ये कहेगा कि आप और आगे बढ़ो, देखें और क्या, देखें और क्या, ऐसा एक खिंचाव था इस जगह। अपने आप ही कदम आगे ही बढ़ते जा रहे थे। और थोड़ा सा और आगे बढ़कर नीचे सीढ़ियाँ उतरकर मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ती हूँ तो देखती हूँ कि राइट साइड में एक काफ़ी बड़ा सा एरिया, एक बरामदा सा बना हुआ है और उससे पहले बने हुए यहाँ पे देखिए दो मूर्तियाँ बनी, एक लेफ़्ट साइड में एक राइट साइड में। पहले इनको देखिए दोस्तों, यहाँ पे धूप की थोड़ी सी किरणें ऐसी आ रही थी कि कहीं कहीं पे अंधेरा हो रहा है, मतलब काला काला सा आ रहा है और कहीं कहीं पे रोशनी हो रही है, तो इसलिए कहीं कहीं पे ठीक से दिखाई नहीं दे पा रहा है। लेकिन मैंने कोशिश की है कि कुछ दिखाई दे, क्योंकि मेरा तो बस ये हाल था कि मैं वीडियो ऑन करके बस आगे बढ़े जा रही थी फ़ोन पर ही, मुझे कुछ होश नहीं था कि मैं किधर जा रही हूँ, बस अपने आप आगे बढ़ता जा रहा था, पैर अपने आप आगे बढ़ रहे थे। और देखिए दोस्तों, इस वाले एरिया में जो पूरा ओपन एरिया है, इसमें माता रानी के जितने भी स्वरूप हैं वो सारे स्वरूप बने और बहुत विशाल विशाल मूर्तियाँ बनी हैं। और सबसे पहले एक राम दरबार बना हुआ है जहाँ पे राम, सीता, लक्ष्मण और हनुमान जी बने हुए हैं। इसके बाद से सारी मूर्तियाँ देवी माता की, सारे स्वरूप, जैसे वहाँ पे पहले वाले रूम में विष्णु जी के सारे अवतार के स्वरूप थे, यहाँ पे सारी देवियों के सारे स्वरूप हैं। आप देखिए लाइन से सारी देवियाँ आपको मिलेंगी, बहुत ही सुंदर हैं।
और दोस्तों अब देवी माता का जो एरिया बना था पूरा, सारे जो देवियों के स्वरूप थे, वहाँ से आगे निकलने पर बाहर की तरफ आने पर फिर एक दो सीढ़ियाँ थी, उससे उतर के जब हम नीचे आते हैं तो यहाँ का जो, क्या कहूँ मैं यहाँ के बारे में, यहाँ का जो चारों तरफ का वातावरण था, जो मूर्तियाँ थी, वो बहुत ही बहुत ही संदिग्ध, अजीबोगरीब सी, मतलब इसके बारे में मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। अभी आप देखिए इसमें एक ही जगह में क्या क्या किया हुआ। ये तो सीढ़ियाँ जा रही हैं ऊपर, किसी ऐसे लग रहा बगीचा है ऊपर। यहाँ इस कोने पे इन मूर्तियों को आप देखिए, ये देखिए एक संत हैं, एक जो भी ऋषि हैं, शंख बजा रहे हैं, उनके पीछे माता रानी, और ऊपर देखेंगे आप तो सारे देवी देवता बने हुए हैं। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो शिव जी हैं, त्रिदेव हैं, सारी मूर्तियां ऊपर बनी हुई हैं। और इसी कॉर्नर के जस्ट पास में आप देखेंगे कि एक तो ये मूर्ति बनी हुई है, ये नॉर्मल सी है, इसके ऊपर देखिए गंगा माता की मूर्ति है, माँ गंगा है, मगरमच्छ के ऊपर जो मूर्ति है ये। और उसके ऊपर आप जस्ट देखिए सारे देव आपको नजर आएंगे। ये देखिए ये दीवार पे बनाई हुई है ऊपर उसी कॉर्नर पे। और सबसे हैरानी की बात मुझे लगी, इसी के जस्ट सामने पत्थर पे एक ये कोई व्यक्ति को, जैसे नॉर्मल है, कोई भगवान या साधु संत नहीं है, नॉर्मल जैसे ग्रामीण होते हैं कोई, वैसी कोई मूर्ति बनाई हुई है और वो उसी की तरफ देख रहे हैं, जो ये सारा एरिया, जो ये कोने का एरिया है, इसकी तरफ देखते हुए मूर्ति बनी है। और इन मूर्ति के जस्ट पीछे एक पीले कलर का गेट है, वो शायद इनका कार्यालय या ऑफिस वगैरह, मुझे लगा ऐसा कि शायद इनका ऑफिस है यहाँ पे, क्योंकि लिखा हुआ था उस पर कुछ कार्यालय करके। तो यहाँ पे जो भी इस जगह के लोग होंगे वो यहाँ रहते होंगे, या फिर जो भी यहाँ का जो भी कार्य होता होगा वो करते होंगे। और इसी से जस्ट दो कदम आगे बढ़ते ही एक और मुझे अजीब सी मूर्ति दिखाई दी। ये देखिए, इसमें एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को हाथ पकड़ के इशारा कर रहा, सेम उसी जगह पे जहाँ पे वो बूढ़ा ग्रामीण इशारा कर रहा था, देख रहा था इसी जगह की तरफ। तो मतलब ये वो कोना था जो एक पूरा ऋषि मुनि देवी देवताओं से भरा हुआ लग रहा था, जिससे मूर्तियां बनाई थी, और उसी की तरफ वो बूढ़ा व्यक्ति देख रहा है और ये दोनों व्यक्ति जो है उसी की तरफ इशारा कर रहा है। तो मुझे लगा इस कोने में कुछ खास है, लेकिन मेरे को उस समय कुछ समझ नहीं आ रहा था, मैं तो बस बढ़े जा रही थी। और दोस्तों ये जो मूर्ति है यहाँ पे जो बनी हुई है, इन मूर्ति के एक राइट साइड एरिया, एक लेफ्ट साइड एरिया और एक सामने एरिया। तो हम आपको सबसे पहले दर्शन कराएंगे इसके जस्ट राइट साइड के, जहाँ पे नंदी बाबा को देखते ही समझ में आ गया कि यहाँ पे तो शिव जी का वास ही वास है। और यहाँ पे नंदी बाबा के बिल्कुल सामने बने हैं शिव जी की बहुत ऊंची मूर्ति है, बहुत ऊंची, इतनी ऊंची कि मुझे उनका चेहरा दिखाई नहीं दे रहा था। और उस मूर्ति के चारों तरफ स्थित है हमारे 12 ज्योतिर्लिंग। तो आप इन शिव जी के दर्शन कीजिए, 12 ज्योतिर्लिंग के दर्शन कीजिए, फिर हम आपको बाकी जगह के दर्शन कराते हैं।
कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। हर शम्भु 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 महादेवा शम्भु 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 महादेव हर शम्भु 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 महादेवा शम्भु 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 महादेव हर शम्भु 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 महादेवा शम्भु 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 महादेव हर शम्भु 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 महादेवा शम्भु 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 महादेव। नागेन्द्रहारा त्रिलोचनाय भस्माङ्गरगाय माहेश्वराय नित्याशुद्धाय दिगंबराय तस्मै नकाराय नमः शिवाय। नागेन्द्रहारा त्रिलोचनाय
दोस्तों, इस शिव जी के एरिया के दर्शन करके हम थोड़ा सा बढ़ते हैं आगे। अब हम आपको ले चल रहे हैं सामने की तरफ। पहले हम आपको सामने के दर्शन कराएंगे, फिर आपको लेफ्ट साइड के एरिया के कराएंगे। तो सामने के दर्शन करिए। सबसे पहले तो आप देखिए कितनी खूबसूरत सी मूर्ति सामने ही नज़र आ रही है और गौतम बुद्ध पीछे से मुझे नज़र आ रहे हैं बैठे हुए नीचे, और पीछे बह रही है हमारी गंगा माँ, और गंगा माँ की आवाज़ यहीं से इतनी तेज़ से सुनाई दे रही है। तो चलिए सबसे पहले तो हम नीचे उतर के गंगा माँ के दर्शन करते हैं, फिर हम आपको यहाँ के लेफ़्ट साइड के जो भी एरिया बचा उसके भी दर्शन कराते हैं। दोस्तों, सामने बहती हुई गंगा माँ का निर्मल जल और चारों तरफ ऊंची ऊंची पर्वत श्रृंखलाएं और ऊपर से झिलमिलाती हुई धूप जो चमक के आ रही है जल के ऊपर। इतना अच्छा वातावरण है ना कि बस अगर आप यहाँ एक बार बैठेंगे ना तो आप सोचेंगे कि अब यहाँ से कहीं जाना ही नहीं है, बस यहीं बैठ के रह जाओ। इतना अच्छा लग रहा है यहाँ पे।
और दोस्तों अब चलिए, अब हम आपको इस मूर्ति के जो लेफ़्ट साइड का एरिया रह गया, हम चलते हैं उसकी तरफ। अब हमको लेफ़्ट साइड का एरिया दिखाते हैं कि वहाँ पर क्या क्या है। तो चलिए चलते हैं आगे। और आपको देखिए आगे जाते ही एक ये दरवाज़ा सा नज़र आ रहा है। पहले तो देखिए ये कितनी सुंदर मूर्ति है, ये देखिए। और उसके आगे जो ये मूर्ति है तो बड़ी चमत्कारी सी मूर्ति लग रही थी मुझे, इतनी शाइनिंग थी ना इस जगह में, बहुत शाइन कर रही थी इसके अंदर की मूर्ति। और ये जो एक गेट बना हुआ, ये गेट बहुत ही अच्छा सा लग रहा था, ऐसा लग रहा था मैं थोड़ी देर यहीं पे खड़ी रहूँ, बहुत अच्छी फीलिंग आ रही थी। और यहाँ से गंगा माँ सामने दिखाई दे रही थी और नीचे यहाँ पे कलश भी बनाया हुआ गेट के बिल्कुल बाहर, बहुत ही अच्छा सा एरिया बनाया। यहाँ से उतरते ही जब मैं थोड़ी सी आगे पहुँचती हूँ तो लेफ़्ट साइड में एक जगह है जहाँ पे दो दरबान से बने हैं, लेकिन वो गेट में लॉक लगा हुआ है। और उससे थोड़ा सा और आगे बढ़ती हूँ तो मुझे एक तो रास्ता सामने दिखाई दे रहा है जहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कुछ रूम बने हैं जहाँ पे शायद लोग रहते होंगे, ऐसा कुछ एरिया नज़र आ रहा है। और इसके जो राइट साइड में एरिया है वो जा रहा है गंगा जी की तरफ। और एक गंगा जी के किनारे कोने पे ही बनी है एक जगह जहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि धूना जैसे होता है ना, जो पूजा करते हैं, जो यज्ञ हवन करते हैं, तो इसको देख के मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि धूने की जगह है, क्योंकि ऊपर से थोड़ी सी खुली हुई भी है। तो दोस्तों अब यहाँ से उतर के गंगा जी के जैसे ही दर्शन किए और यहाँ पे आके मेरी तंद्रा ख़त्म हुई। मुझे याद आया कि मैं गाड़ी में सबको बैठा हुआ छोड़ के सिर्फ एक फ़ोटो खींचने के लिए उतरी थी और मुझे अंदाज़ा भी नहीं कि इस समय तक कितना टाइम मुझे हो चुका था। और मैं यहाँ से वापस भागी हूँ और जल्दी जल्दी में मैं जब वापस भागने लगी तब मुझे होश आता जा रहा था कि मुझे जल्दी पहुँचना है, जल्दी पहुँचना है। और इतनी देर तक मुझे मेरे दिमाग में बिल्कुल भी नहीं आया कि मुझे वापस भी जाना है या मैं कहाँ हूँ। बस अपने आप बढ़े जा रही थी, अपने आप जैसे कोई ताकत खींच रही थी इसके अंदर मुझे। और यहाँ गंगा जी के पास पहुँच के लास्ट में जब सारा देख चुकी तब एकदम से रियलाइज़ हुआ कि मुझे वापस पहुँचना। और जल्दी जल्दी से भाग कर मैं सबसे लास्ट में उस कमरे में पहुंची जहां सबसे पहले थी, यानी कि जहां पे विष्णु जी के सारे अवतार थे। जैसे ही उस कमरे में पहुंची ही थी, वापस बिल्कुल बाहर ही निकलने वाली थी, तभी वहां पे एक दरवाज़ा खुला और वहां मुझे एक संत नजर आए और उन्होंने मुझे बताया कि पायलट बाबा का आश्रम है और उन्होंने वहाँ के बारे में भी थोड़ी सी जानकारी दी। तभी मुझे सामने मेरे गुरु जी की भी फ़ोटो दिखाई दे गई।
हाँ, ये प्राचीन काल से।
अरे मेरे गुरु जी भी यहाँ पे हैं, ये देखिए, ये रहे मेरे गुरु जी।
हाँ, जाइए जाइए जाइए, फोटो लीजिए। हाँ।
<laughs> जय हो, जय yogananda महाराज जी की जय हो, जय जय स्वामी रामदेव जय। सभी संतों की फोटो है।
अभी मैं सारे संतों की फ़ोटो देख ही रही थी कि अचानक से मेरी नज़र मेरे महावतार बाबा जी पे रुक गई और मेरा दिल खुशी से झूम उठा उनको यहाँ पर देखकर। तभी मुझे वहाँ पे एक लोग मिले और उन्होंने मुझे बताया।
महेश योगी है, अवधूत भगवान राम है, गुरुजी ऑफ है।
हाँ हाँ, जय हो, बहुत अच्छा।
यहाँ क्या है कि
आपने, मैंने ये चीज़ देखी यहाँ पे कि पूरा ग्रुप, जैसे कि अगर सारे अवतार हैं तो वो सब एक जगह, सप्त ऋषि हैं तो वो सब एक जगह।
देखो नीचे क्या है, अभी आपके पास टाइम नहीं है इसलिए जल्दी आ रहे हैं। एक नीचे जगह है, वहाँ पर महावतार बाबा 40 वर्ष तक रहे इसी ashram में।
हाँ, क्या बात कर दिया, दिखाओ, मेरे पास बहुत टाइम है, चलिए।
हाँ हाँ, वो 40 वर्ष तक रहे और उनका वो यहीं रहते हैं इसी ashram में।
महावतार बाबा जी दिखाओ मुझे।
हाँ, इसी ashram में रहते हैं वो।
महावतार बाबा जी का नाम सुन के मैं फिर भूल गई कि मुझे वापस जाना था और मैं तेज़ी तेज़ी से भागते हुए वापस जाने के लिए आई थी। लेकिन बाबा जी की बात हो तो वहाँ कहाँ कुछ याद रहता है। मैं चल पड़ी इनके साथ।
जैसे
वो जो लड़की आई थी जिनको बाबा जी दिखे थे वो कहाँ से आई थी?
हाँ, मैं बताऊँ, खैर जैसे ये एरिया है ना रास्ते का, तो वो इधर नहीं जाते।
हाँ हाँ, इस साइड नहीं जाते और इस साइड जाते हैं।
हाँ, इधर नहीं जाते, केवल उनका एरिया इधर, जैसे यहाँ से ये है, इसके ऊपर भी नहीं जाते और इधर भी नहीं जाते।
हाँ हाँ, अच्छा, इधर भी नहीं जाते, तो किधर जाते हैं फिर?
नहीं, नहीं जाते, वो केवल इस एरिया में रहती है, बस इधर नहीं रहती।
अच्छा, उस साइड के एरिया। अच्छा
और ये है वो शिला, ये नीचे बहुत बड़ी शिला है, यहाँ उन्होंने तप साधना की। पहले गंगा जी यहीं से बहती थी। हाँ, गंगा जी डाउन होती चली गई धीरे धीरे करके।
अच्छा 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 अच्छा, गंगा जी यहाँ तक आती होंगी पहले, है ना, इस शिला तक आती होंगी।
हाँ हाँ, पहले मतलब यहाँ से, हाँ, बहती थी ऐसी, तो इससे धीरे धीरे करके वो ऐसी चली गई।
अच्छा, अरे वाह। तो यहाँ
यही इसी जगह पे दिखती है वो, बस, और कहीं नहीं दिखते।
तो वो उस लड़की को कहाँ दिखाई दिए?
ये इसी जगह पे ऊंचे दिखते हैं, किसी को भी 15-16 लोगों को दिख चुके हैं इसी जगह पे, और किसी जगह पे नहीं दिखते वो, बस इसी जगह पे दिखती है बस।
इसी जगह पे। अरे भाई, ये तो आपने बड़ी अच्छी बात बता दी। ये ऋषि जी की जगह पे।
हाँ, बस इसी जगह पे खड़े दिखेंगे आपको, 30-40 फुट ऊंचे, और सब सफ़ेद वस्त्र में दिखते हैं।
यहाँ पे ही। अच्छा, और चलते फिरते नहीं दिखते कहीं?
हाँ, उनके बारे में तो ये बताया गया कि उनका निश्चित कोई पता नहीं है कि वो कितनी उम्र है।
हाँ हाँ, ये तो हाँ, कोई कोई 2500, हाँ, कोई 2500 बताता, कोई 5000 हाँ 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 हाँ
कोई बताता है 250 साल, नहीं, कोई 250 साल बताता है, कोई 2500, कोई 5000, कोई 10,000 बताता, कोई कहता है वो सतयुग में भी थे, कोई कहता है वो त्रेता में भी थे, कोई कहता है वो द्वापर में भी थे, कलयुग में भी है।
हाँ
ऐसा मतलब अपभ्रंश है, उनकी उम्र का पता नहीं है।
हाँ, पता नहीं है। हाँ
हाँ, कोई कहता है तमिलनाडु के है, कोई कहता है वो उत्तराखंड के है।
हाँ, तमिलनाडु के तो हाँ, एक्चुअली जो जहाँ से जो थोड़ा बहुत सुनता समझता है वो। ये क्या चीज़ है भैया इसके अंदर?
ये तो एक वो है, मूर्तियाँ ये जो ये जैसे आप चल रहे हैं ना, इधर नहीं जाते।
अच्छा हाँ, अच्छा, वो इसके इस साइड नहीं जाते।
मतलब क्या है, इधर भौतिकवाद है, इधर आध्यात्मिकवाद है, इसका ये फर्क है।
अच्छा, ये बात है।
आ जाओ आ जाओ। इसमें हम मूर्ति
वाह, अच्छा, अभी यहाँ पे बनेगा, यहाँ पे 10 महाविद्या की बनाएंगे आप। बहुत ही बढ़िया। मैंने ऐसा मंदिर, ऐसी मूर्तियां अभी तक कहीं नहीं देखी। राधे कृष्ण जी भी है हमारे। अब ये पूरा एरिया बनेगा, है ना, तो ये एक तरीके से हमारा आध्यात्मिक क्षेत्र में आ जाएगा, है ना।
यहाँ पर देखो सुखी वो व्यक्ति है जो आकर के यहाँ ध्यान करे।
जी
अब जैसे मैं यहाँ ashram की व्यवस्था में सबसे पुराना आदमी हूँ, तो मुझे शांति नहीं है क्योंकि मुझे बहुत काम रहता है।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, देखना पड़ता है। हाँ, आपको मैनेजमेंट सारा।
ये वो लाइट का बिल भरो, फलाने में क्या है,
मैं इस वाले की बात कर रही हूँ, मैं इस वाली जगह की बात कर रही थी।
हाँ ये बुरा है।
ये धूना है। अच्छा, हाँ, वही मुझे लग भी रहा था, धूना जैसे ही लग रहा था।
हाँ इस ये एरिया में अब ये क्या करते हैं, वो उस शिला पे रहते हैं और ashram में नहीं घूमते, वो वहां दिखते हैं और फिर गंगा किनारे बस।
हम्म हम्म। ashram में नहीं, बस उस शिला वाली जगह पे ही दिखते हैं, बस दो जगह।
मतलब इन बिल्डिंगों से उन्हें कोई मतलब नहीं।
अच्छा अच्छा, तो ये किसने बताया कि उन्होंने यहाँ पे 40 साल तपस्या की है?
बाबा जी
पायलट बाबा जी ने। अच्छा,
देखो ये जो एरिया है ना, यहाँ से लेकर के वो पुल दिख रहा है ना, लोहे का पुल, बस ये उनका स्थान है घूमने का, गंगा किनारे पर विचरण करने का।
हाँ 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 हाँ, अच्छा अच्छा,
हाँ, पहले वो रोड पे घूमते थे, आज से 20 साल 25 साल पहले, जब भीड़ कम थी।
हम्म, हाँ हाँ,
अब भीड़ ज़्यादा हो गई तो उन्होंने अब बंद कर दिया अभी गंगा किनारे।
या उस शिला के आसपास दिखेंगे या फिर इस जगह पे दिखेंगे, बस, और कहीं नहीं।
हाँ, आगे बढ़ो। राम भरोसा नहीं है,
क्यों? अशांति की वजह?
नल टूट गया, बल्ब ये नहीं है, वो कह रहा मेरे गीजर काम नहीं कर रहा है।
हाँ, ये तो है, ये तो है। यहाँ पे तो बस उसके लिए जो सिर्फ साधना के लिए ही यहाँ पे आए।
जैसे आप आए साधना के लिए तो आपको आनंद आएगा क्योंकि।
सारी बातें इनके मुंह से बाबा जी के बारे में सुनने के बाद मुझे एहसास हुआ कि वो कोना मुझे क्यों इतना आकर्षित कर रहा था, जहाँ पे सारे देवता थे और एक वृद्ध पुरुष उस तरफ इशारा कर रहा था और वो एक तो जो और बने थे जो उस तरफ उंगली से इशारा कर रहे थे। तो वो मुझे तभी लग रहा था इस कोने में कुछ खास बात है और अब मुझे समझ आया कि वहाँ बाबा जी की शिला छुपी हुई थी, इसीलिए मुझे वो कोना इतना आकर्षित भी कर रहा था और इसीलिए वहाँ पे इस तरीके का बनाया हुआ था सारा कि वहाँ पे कुछ स्पेशल फील करने के लिए, कि वहाँ पे कुछ दिव्यता है, इसीलिए उस जगह को इतना दिव्य बनाया गया था।
तो यहाँ पे रहने के लिए
हाँ, रुक सकते हो यहाँ पर,
नहीं तो क्या होता, मतलब किस
हर प्रकार के रूम है यहाँ पर। आप जैसे 100-150 रुपया वाला रूम भी है यहाँ, और 300 वाला भी है, 500 वाला भी है।
परमिशन किससे लेनी पड़ती है? हाँ हाँ, अच्छा, तो उसके लिए कैसे हम बुकिंग करते हैं, कैसे किससे बात करते हैं, क्या होता है मतलब?
आ जाओ डायरेक्ट।
अच्छा, ऐसे ही आ जाएं?
हाँ, और या फिर नेट पे खोजोगे तो यहाँ की चीफ सेक्रेटरी का नंबर आएगा।
हाँ, तो उनसे तो बात हो नहीं पाएगी,
हाँ, वो उनसे बात करूँगी तो वो भेज देंगे।
तो आप मुझे अपना नंबर दे देना। तो मनोज जी से हम उनका नंबर लेकर और उनको बहुत सारा thank you बोल के यहाँ से निकले हैं वापस। और जैसा कि होना ही था, जैसे हम अपनी गाड़ी में पहुँचे तो हमारे गाड़ी वाले जो भैया थे ड्राइवर और मेरे बच्चे और साथ में जो दो लोग और भी मेरे साथी लोग थे, सब ने मेरे ऊपर चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया, क्योंकि मैं गई थी 2 मिनट के लिए और आई थी पूरे 40 मिनट के बाद। और हैरानी की बात यह थी कि उन्होंने मुझे फ़ोन मिलाया तो मेरा फ़ोन not reachable था और वो सारे के सारे मुझे ढूंढने आए उतर के, तो उनको कहीं भी मैं दिखाई नहीं दी, मतलब उनको वो दरवाज़ा ही दिखाई नहीं दिया जिसके होके मैं अंदर गई थी। वो सारे के सारे बोल रहे थे कि हम नीचे उतर के गए और हमने वो शिव जी का मंदिर और माता रानी का मंदिर देखा और उसके आसपास हमें कहीं कुछ नज़र नहीं आया, तो हम वापस आ गए। तो सारे बहुत चिंता कर रहे थे कि मैं आखिर वहाँ कहाँ चली गई, आसपास में कुछ है ही नहीं जगह जहाँ मैं जा सकती हूँ। लेकिन दोस्तों, मैं सबके चीखने चिल्लाने की परवाह किए बिना मैं तो अपनी मस्ती में इतनी मगन थी, क्योंकि मैं इतनी दिव्य जगह देख कर आई थी, इतना सुकून था मन में। हालांकि जितने भी हमारे साथी लोग थे गाड़ी में वो मेरी चिंता कर रहे थे, इसीलिए वो गुस्सा भी कर रहे थे। वो प्यार वाला गुस्सा था, वो तो मैं समझ ही रही थी, और मैं बस मन ही मन मुस्कुरा रही थी और आंखें बंद करके बैठ के अपने बाबा जी को सोच रही थी। बहुत ही आनंददायक जगह, आप एक बार ज़रूर आइएगा यहाँ। जय बाबा जी।